Ram Ram. जितने लोग भी मेरे भाई Gym जा रहे हैं, हमें पाँच साल हो गए Gym जाते हुए और हमें ट्रेनिंग देते हुए भी तीन साल हो गए लगभग। हम कुछ पांच चीज़ें बता रहे हैं, जो लोग भी Gym जाते हो प्लीज़ फॉलो करना यार, बहुत हेल्प मिलेगी, सच बता रहे हैं। सबसे पहला है हाइड्रेशन। Gym अगर जो लोग भी Gym कर रहे हैं, कोशिश करो चार से पाँच लीटर पानी जरूर कंज्यूम करो। चार से पाँच लीटर पानी जब कंज्यूम करोगे तो तुम्हारी मसल को कॉन्ट्रैक्शन अच्छा मिलेगा, तुम्हारे जो हार्ट और लीवर है, ब्रेन है, वो सब बहुत अच्छे से फोकस काम करेंगे अपना जो काम कर रहे हैं। और साथ ही साथ जिन लोगों को भी ऐसा लगता है ना कि ब्लैकआउट हो रहा है वर्कआउट करते करते, या फिर जिनको ऐसा हो रहा है कि सरदर्द हो रहा है, जिनको ऐसा लग रहा है Gym करते करते चक्कर आ रहे हैं, ये जो सारी दिक्कतें हैं, कैटेगरी है जो दिक्कतों की, वो सब सही हो जाएगी अगर पानी सही से पीना चालू कर दोगे आप, ठीक है। और अगर आप एक दो चम्मच इलेक्ट्रॉल मिक्स कर सकते हो, बहुत बेटर रहेगा आपका, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या करनी है, जब भी आप Gym में जाते हो कभी भी आप 100% वेट उठाने पे मत जाया करो। ये मेरी पर्सनल गाइडेंस है जो कि हम अपने जितनों को भी हम ट्रेन करते हैं बताते हैं। अपनी 100% कैपेसिटी चेक करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब आप किसी भी वेट में 100% अपना चेक करने जाते हो तो मुश्किल से एक रेपिटेशन या दो रेपिटेशन निकलते हैं। इससे मसल नहीं बिल्ड होती। मसल बिल्ड होती है जब आप 5 से लेके 27-26 की रेंज तक जाते हो रेपिटेशन की, वहां पे मसल बिल्ड होती है। तो मैक्सिमम वेट हमें उतना उठाना है जिसमें हमारे छः रेप निकल जाएं, और मिनिमम वेट उतना ही उठाओ कि तीस से ऊपर ना जाओ, पर फिर बहुत ही कम हो जाएगा, ठीक है। तीस तो नहीं, पाँच से अगर पंद्रह के बीच में रेंज रहती है तुम्हारे वेट्स की, वो बहुत बेस्ट रहेगी मसल बिल्डिंग के लिए। दो चीज़ें आ गई समझ में। तीसरी चीज़ हमारे पास है कि प्रोटीन के लिए, इस समय प्रोटीन में देख रहे हो कितना गलत धंधा चल रहा है, तो प्रोटीन के लिए कोशिश हमेशा ये करो तुम कि प्रोटीन अगर होल फूड से ले पाओ। जो लोग नॉन वेजिटेरियन है उनके लिए तो बहुत ही बढ़िया है, चिकन है, अंडे हैं, फिश हैं, ये सारी चीज़ों से प्रोटीन कंप्लीट करना बहुत आसान है। तो आप या तो नॉन वेजिटेरियन तो इससे ले लो, नहीं तो वेजिटेरियन में है तो वेजिटेरियन में भी बहुत सारे ऐसे सोर्स हैं जहाँ से आपको प्रोटीन मिल सकता है। बट कोशिश ये करना कि जब वेजिटेरियन आप प्रोटीन लेते हो तो उसके साथ सब्जियां जरूर खाओ, क्योंकि फैट हर एक मील में ज़्यादा मिलेगा आपको, तो सब्जियां खाने की ज़रूरत है, ठीक है। तीसरी चीज़ क्या है, होल फूड से हमें लेनी है प्रोटीन इंटेक, अपना होल फूड से पूरा करना है, ठीक है। चौथी चीज़ अगर हम यहाँ पे बात करें तो कोशिश हमेशा ये करो कि वर्कआउट जो भी तुम्हारी बॉडी पे सूट कर रहा है, हम तो ऐसे ऐसे ही कराते हैं, कोई मतलब नहीं करता है कि एक दिन में दो बॉडी पार्ट कर रहे हो, एक दिन में एक बॉडी पार्ट कर रहे हो, फुल बॉडी वर्कआउट कर रहे हो, कुछ मतलब नहीं है। जो भी वर्कआउट आपकी बॉडी पे फिट बैठ रहा है, मतलब जो वर्कआउट करते समय लग रहा है बॉडी सही से ग्रो कर रही है, उस वर्कआउट को एटलीस्ट दस हफ्ते तक फॉलो करो, मिनिमम दस हफ्ते तक विजिबल रिजल्ट के लिए, ठीक है। आखिरी एडवाइस हम सबको देना चाहेंगे जो बिगिनर है, जिन्होंने Gym शुरू करी है, उनको हम एडवाइस यही देना चाहेंगे, Gym को अपनी ज़िंदगी मत बनाओ। ये मेरी फ्रेंडली एडवाइस रहेगी। अगर आपका बॉडी बिल्डिंग गोल नहीं है, अगर आपका गोल ये नहीं है कि कोई ट्रेनर बनना है, इन्फ्लुएंसर बनना है, तो Gym को लाइफ मत बनाओ। Gym बॉडी जो ज़िंदगी है हमारी लाइफ का, दिन का एक पार्ट है, जो कि हमें जैसे हम खाना खा रहे हैं, जैसे हम सो रहे हैं, उसी तरीके Gym है। उसको इस तरीके से मत लाओ कि वो एक बहुत बड़ी चीज़ हो गई कि दिन भर बस Gym कर रहे हैं। लेकिन हाँ, ये है कि उसको ज़रूरी उतना रखना है जितना हम खाना खाते हैं, जितना हम सोते हैं, उतना ही ज़रूरी Gym को कर दो। बस इतनी चीज़ें फॉलो करो, मसल बिल्डिंग आराम से हो जाएगी। Ram Ram.